बिग बॉस और बिग बॉस सीजन 16 के होने वाले विनर की चर्चा हर तरफ हो रही है और आज हम भी आपको Biggboss16 के होने वाले विनर के कुछ अनसुने राज बताने जा रहे हैं, जिसे जानकर आप हैरान हो जाएंगे। अब आप सोच रहे होंगे कि हम बात किसकी कर रहे हैं, क्योंकि Biggboss16 का विनर अभी अनाउंस तो हुआ नहीं है। हम बात कर रहे हैं बिग बॉस के उस कंटेस्टेंट की जिसकी जीतने के कयास सबसे ज्यादा लगाए जा रहे हैं। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं Priyanka Chahar Choudhary की। नमस्कार, AajKiKhabar में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ शिखा मेहरोत्रा। आखिर क्या है Priyanka Chahar Choudhary की पहचान? Tv Actress या Bigg Boss most favourite contestant या फिर एडल्ट स्टार? आखिर कौन है प्रियंका, या प्रियंका ने अपनी पहचान बदल ली है? अब आप सोच रहे होंगे कि हमने प्रियंका के लिए ये क्या बोल दिया, एडल्ट स्टार। तो असल में आप जिस प्रियंका को जानते हैं वो नई प्रियंका है। टीवी सीरियल से घर-घर में पहचान बनाने वाली प्रियंका बिग बॉस का सफर पूरा कर फाइनल तक पहुंच गई हैं और अपने फैंस की बदौलत Biggboss16 की ट्रॉफी और जीत से चंद कदम दूर है। और अब सब चाहते हैं कि प्रियंका ही बिग बॉस सीजन 16 की ट्रॉफी जीते, लेकिन प्रियंका का इतिहास इतना साफ सुथरा नहीं है जितना आपको दिखता है। तो चलिए जानते हैं प्रियंका की पुरानी जिंदगी के बारे में। जयपुर की रहने वाली Priyanka Chowdhary ने महज 18 साल की उम्र में काम करना शुरू कर दिया था। एक्ट्रेस बनने से पहले वो इवेंट होस्ट करती थी। इसके बाद उन्हें मॉडलिंग और पंजाबी म्यूजिक इंडस्ट्री में काम करने का मौका मिला। टेलीविजन शो से पहले प्रियंका कई पंजाबी म्यूजिक वीडियोस में दिख चुकी हैं। Biggboss16 अपने अंतिम पड़ाव पर है। 12 फरवरी को शो का फिनाले है। ऐसे में हर कोई अपने फेवरेट कंटेस्टेंट को विनर बनते हुए देखना चाहता है। Biggboss16 का विनर कौन होगा ये जल्द पता चल जाएगा, पर उससे पहले हर ओर Priyanka Chowdhary के नाम का शोर है। शो के फैंस Priyankachaharchoudhary को बिग बॉस का विनर मान चुके हैं। खैर, ये सब बातें तो चलती रहेंगी, इसलिए आज आपको आपकी फेवरेट एक्ट्रेस Priyanka Chowdhary की वो बात बताते हैं जो शायद ही आपको पहले किसी ने बताई होगी। जयपुर की रहने वाली प्रियंका ने महज 18 साल की उम्र में काम करना शुरू कर दिया। प्रियंका का असली नाम प्रियंका नहीं बल्कि parichoudhary है, लेकिन न्यूरोलॉजिस्ट के कहने पर उन्होंने अपना नाम बदल लिया। पंजाबी म्यूजिक वीडियोस से नाम कमाने के बाद प्रियंका ने एक्टिंग में अपना लक आजमाना शुरू किया। इस दौरान उन्हें उल्लू ऐप की वेब सीरीज थ्री जी गाली गलौच गर्ल्स में काम करने का चांस मिला। प्रियंका ने बिना दो बार सोचे सीरीज के लिए हाँ कह दी और थ्री जी यानी गाली गलौच गर्ल्स में उनके किरदार को खूब सराहा भी गया, पर उन्हें वो पहचान थ्री जी से नहीं मिल सकी जिसकी वो हकदार थी। आपको शायद नहीं पता होगा कि बिग बॉस और udaariyaan के अलावा भी कई टीवी शोज में प्रियंका काम कर चुकी हैं। बिग बॉस और udaariyaan से पहले Priyanka Chowdhary ये है चाहते, सावधान इंडिया और गठबंधन जैसे शोज में भी नजर आ चुकी हैं। इन टीवी शो के अलावा प्रियंका को पेंडिंग लव, लतीफ टू लादेन और कैंडी ट्विस्ट जैसी फिल्मों में भी देखा गया है। बस फर्क इतना है कि तमाम शोज, फिल्म्स और वेब सीरीज शो करने के बाद प्रियंका को असली पहचान udaariyaan में Tejo के किरदार से मिली। तो वहीं अब बिग बॉस के घर से प्रियंका को एक और अलग पहचान मिल चुकी है। हो भी क्यों ना, बिग बॉस के घर में जो आता है उसके सितारे सातवें आसमान पर पहुंच जाते हैं। अब सोशल मीडिया बस की माने तो Priyanka Chowdhary शो की विनर बनेंगी। हालांकि फैंस की ये इच्छा पूरी होती है या नहीं, ये तो 12 फरवरी को शो के फिनाले में ही पता चलेगा। तब तक हम आपको बिग बॉस की सारी अपडेट्स देते रहेंगे। आप देखते रहिए AajKiKhabar।